चैनल पर Longtermshares में, और अगर आप नए हैं देखिए सब्सक्राइब के यहाँ पे लाल बटन बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की सूचना मिलती रहे। idfcfirst bank के बारे में बात करेंगे, उनके रिजल्ट्स आ चुके हैं तो हम ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर के भी रिजल्ट्स देखेंगे और क्या किया जा सकता है और स्टॉक क्यों भागा कल आठ परसेंट से ज़्यादा क्लोजिंग प्राइस के समय जो इसकी बढ़त थी एट पॉइंट समथिंग, तो वो भी हम देखेंगे किस प्राइस पे बंद हुआ और इसमें हमें आगे क्या करना चाहिए, तो वो भी हम इस पे बात करेंगे। तो वर्तमान स्थिति क्या है हम देख लेते हैं। I D F, I D F C first bank बयालीस रुपये चालीस पैसे के भाव पे कल क्लोज़ हुआ और 26 जुलाई 2019 थी कल, आज है शनिवार, आज मार्केट बंद है। यानी तीन रुपये चालीस पैसे की बढ़त बीएसई पे 8.72% के आसपास। और जो आ, साल का लो था बत्तीस रुपये सत्तर पैसे, हाई था 56.85 और मार्केट कैप अभी जो है बीस हज़ार दो सौ तिरपन करोड़ का है। वॉल्यूम जो ट्रेड हुआ चार करोड़ के आसपास, चार करोड़ इकतीस लाख, ज़बरदस्त। और एक साल के जो रिटर्न दिखा रहे हैं तो पॉजिटिव रिटर्न है 10.29% के, लेकिन सिक्स मंथ में जिन्होंने पैसा लगाया उनको 9.22% के नेगेटिव में रिटर्न है। फेस वैल्यू अभी भी 10 की है और डिलीवरी इसकी 21.68% की है, जो डिलीवरी हुई 21 पॉइंट मानी इक्कीस परसेंट के आसपास। और डिविडेंड पेइंग स्टॉक है, प्राइस टू बुक है 1.11 और ईपीएस नेगेटिव में है 3.99 के। और पेश और अब अगर हम बात करते हैं रिजल्ट्स की, तो यहाँ पे जून 18 से अगर हम जून 19 यानी ईयर ऑन ईयर देखते हैं तो जो इनको ब्याज से कमाई है, अच्छा मैं बता दूं पहले आ, कमाई कैसे होती है इनकी। देखिए मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने कुछ अभी इनकी नई ब्रांचेस भी इंक्रीज़ होके हुए देखी हुई, एक्सपैंड कर रहे हैं अपने, तो जो ब्रांचेस खुलेंगी तो इनका जो कासा करंट अकाउंट सेविंग अकाउंट का जो बुक है वो बढ़ेगा, लोगों के कस्टमर्स ज़्यादा इनके बढ़ेंगे और लोग पैसा जमा करेंगे, चाहे फिक्स डिपॉजिट के माध्यम से, चाहे सेविंग अकाउंट्स में, चाहे करंट अकाउंट्स में। तो जितना ज़्यादा इनके पास कैश आएगा, पैसा आएगा, उतना ही ज़्यादा ये लोन देंगे और लोन से जो कमाई होगी वो उनको ब्याज से कमाई होगी। तो होता क्या है कि जो इनको अलग-अलग तरीके से महंगे लोन लेने पड़ते थे, जैसे बॉन्ड्स के थ्रू या कहीं और से भी, जहाँ जहाँ से भी ये बैंकें लेती हैं पैसे, तो उसकी बजाय जो कासा होता है, जो इनकी ट्रेजरी होती है, वो थोड़ा इनको सस्ता पड़ता है। अब एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए आप किसी बैंक में गए और आपने एक फ़िक्स डिपॉजिट किया, फिक्स डिपॉजिट किया तो आपको मैक्सिमम सेवन एट परसेंट साल का जो है आपको रिटर्न मिलेगा। लेकिन वहीं आप दोबारा जाइए और बोलिए मुझे पर्सनल लोन चाहिए, वो बात नहीं कह रहा कि आप ओवरड्राफ्ट ले लें फिर फिक्स डिपॉजिट पे, अलग से आप जाइए कि भाई मुझे पर्सनल लोन चाहिए, मुझे कैश लोन चाहिए, कितना आप इंटरेस्ट है। तो मिनिमम से मिनिमम देखिए अलग-अलग बैंकों का है, कोई बैंक अठारह परसेंट, कोई बैंक बाईस परसेंट पर एनम, कोई बैंक पंद्रह परसेंट, डिपेंड होता है कस्टमर रिलेशनशिप पे। एग्जिस्टिंग कस्टमर्स तो उसका अलग चार्जेस होते हैं, लेकिन फिर भी वो आपको उस रेट पे नहीं देंगे जिस रेट पे वो आपको देते हैं एफडी पे, है ना। तो इस प्रकार से इनकी जो इंटरेस्ट अर्निंग पे कमाई होती है इस ऐसे होती है। तो जो इनका ब्याज से कमाई हुई तो जून अठारह में जो तो तेईस सौ इक्कीस करोड़ की, वो जून उन्नीस में हो गई सैंतीस सौ तिरानवे करोड़ के आसपास की, यानी सिक्सटी थ्री पॉइंट के आस जबर ज़बरदस्त अपसाइड है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी thirty one point two three percent की अपसाइड एक शानदार है। और ईयरली देखिए नेट एनपीए भी इनका कम हुआ है, जहाँ वन जून अठारह में था one point six three percent, वही हो गया one point three five percent, यानी थोड़ी सी डाउन साइड ये यहाँ पे, तो ये ज़बरदस्त है। ग्रॉस एनपीए भी कम हुआ है, लेकिन नेट प्रॉफिट जहाँ जून अठारह में एक सौ इक्यासी करोड़ का था, वहीं सीधे इन्होंने प्रोविजनिंग करके 617 करोड़ लॉस दिखाया है नेगेटिव में। तो फिर भी इसके बावजूद ने मार्केट बाज़ार ने बहुत अच्छा रिस्पांस दिया है और काफ़ी स्टॉक प्राइस भागा आठ परसेंट से ज़्यादा, तो ये बहुत बड़ी बात है। तो उसका एक रीज़न है, इन्होंने ये कहा कि जो ये हम आपको दिखा रहे हैं लॉस, जो हमारा बैड लोन था या जिस लोन से हमें उम्मीद नहीं है, जो एनपीए हमारा गया, जिसको हम नहीं मानते कि वहाँ से हमें मिल पाएगा या हम रिकवरी कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, उनको इस, उन्होंने इस बैलेंस शीट में अपने रिजल्ट्स में उन्होंने शो कर दिया प्रोविजनिंग के तहत। तो इस वजह से लोगों को लगा कि चलो ठीक है, ये भरोसा दे रहे हैं कि आगे आने वाले जो क्वार्टर्स के रिजल्ट्स हैं तो धीरे-धीरे स्थिति इसमें सुधर जाएगी, तो लोगों ने विश्वास किया। यस बैंक पे भी लोग कर रहे हैं, अब थोड़ा सा ठहराव उसमें भी आया हुआ है, लेकिन काफ़ी टूट चुका है। तो एच ये I D F C first bank इस वजह से कल अच्छा रिस्पांस दिया मार्केट में, और मुझे भी ऐसा लग रहा है कि आने वाले अगर क्वार्टर्स के रिजल्ट्स अच्छे आए तो जब कंपनी कमाएगी, जब बैंक कमाएगी, जब उसकी इंटरेस्ट अर्निंग ऐसी होगी, इंक्रीज़ होती जाएगी साल दर साल, क्वार्टर दर क्वार्टर, तो आपका जो स्टॉक प्राइस है वो भी बढ़ेगा। आपने जो अमाउंट निवेश किया है वो भी डबल ट्रिपल जो भी हो, मल्टी बैगर आप कह लें। तो अभी छोटी प्राइस का ये बैंक है और मुझे फिज़िकली जो देखने में लगता है, जहाँ मैं रहता हूँ वहाँ आसपास मैंने इसकी कई ब्रांचेस नई देखी है। ब्रांचेस खुलेंगी, कासा बढ़ेगा, कासा बैलेंस बढ़ेगा, तो इनको इंटरेस्ट ज़्यादा अर्निंग होगी, लोन देंगे। तो इस प्रकार से ये काम करती हैं, इनका सिस्टम काम करता है।
तो इनके रिजल्ट्स ये रहे। अब चलिए हम क्वार्टरली भी कंपेयर कर लेते हैं। तो जहाँ क्वार्टर हम मार्च 19 से जून 19 में कंपेयर कर रहे हैं तो देखिए अगेन यहाँ पे जो आ, जो इनको इंटरेस्ट अर्निंग है वहाँ पे भी 4.53 परसेंट की इंक्रीजमेंट है, यानी कि अपसाइड है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी यहाँ पे 12.88 परसेंट की अपसाइड है। हाँ, क्वार्टरली थोड़ा सा जो एनपीए है वो बढ़ा है, है ना। तो इस तरीके से नेट प्रॉफिट में भी अगेन यहाँ पे मार्च 19 में इन्होंने लॉस दिखाया ही था, इस बार बढ़कर दिखाया थोड़ा अच्छा सत्रह करोड़ के आस नेगेटिव में। तो इस तरीके से क्वार्टर के तो शानदार नहीं, लेकिन ईयरली भी शानदार नहीं है, लेकिन थोड़ी सी आशा ये बन रही है कि इंटरेस्ट अर्निंग हो रही है, इनकी थोड़ी कमाई बढ़ रही है, एनपीए थोड़ा इनका कम हो रहा है। जो मेन होता है बैंकों का एनपीए होता है। तो इस तरीके से अगर आगे ऐसा ही सुधार करते रहे जिस प्रकार से इन्होंने कहा है, मैनेजमेंट ने जो बोला है, तो फिर ये बैंक अच्छा रिटर्न बना के आपको दे सकती है। लेकिन रहा सवाल कि जो लोग पैसे लगा चुके हैं, तो ऑब्वियस सी बात है कि जो लोग हैं वो बने रहें, इसमें कोई चिंता की बड़ी बात नहीं है, बहुत बड़ा लॉस नहीं होने वाला है आपको। नीचे अब पूरे बाज़ार में ही गिरावट आएगी, थोड़ा सा इस पर भी फ़र्क पड़ता है, पूरे बैंक में ही गिरावट आएगी तो भी इस पर फ़र्क पड़ता है, सारे बैंक को पड़ता है। लेकिन जो लोग बने हैं वो बने रहें। जो नई बाइंग के लिए सोच रहे हैं तो दो स्ट्रेटजी के तहत अगर मैं होता मैं क्या करता, तो अगर मेरे पास idfcfirst bank के कोई शेयर नहीं है तो मैं थोड़े से ले लेता। मान लीजिए सौ रुपये है मेरे पास तो मैं दस रुपये के ले लेता और मैं वेट करता अगले क्वार्टर के। अगर इनके क्वार्टर में अच्छे या इम्प्रूवमेंट हुआ इनके रिजल्ट्स में तो ठीक है, मुझे थोड़ा सा महंगा भी अगर मिलेगा तो भी मैं ले लूँगा, क्योंकि मेरा टारगेट क्या है, पाँच साल दस साल। याद रखिए जो मैं कहता हूँ, पाँच साल दस साल तीन साल लॉन्ग टर्म जो मेरा चैनल का नाम है, तो उसका मतलब यही है कि मैं लंबे समय के लिए किसी स्टॉक के बारे में बताता हूँ। तो इस तरीके से अगर मुझे 10-20 परसेंट महंगा ही मिलेगा, लेकिन मेरा टारगेट तो 10 साल है, तो मुझे तो भैया यहाँ इस पे चाहिए कम से कम 1000% के रिटर्न। तो इस तरीके से इसमें लंबे समय के लिए बाइंग की जा सकती है। तो फ्रेंड्स, ये भी एक शानदार बैंक बन सकती है, इसका मैनेजमेंट बहुत अच्छा है। तो फिर से, हालांकि मैंने बहुत सारे इस पे वीडियोस बनाए हैं, तो आप देख लीजिए, मैंने रिजल्ट्स बता दिए। और रिटर्न की जहाँ बात है, रिटर्न मैंने बता ही दिए साल के, क्योंकि अभी मर्ज हुई है कैपिटल फर्स्ट से आईडीएफसी, दोनों का नाम हो गया idfcfirst bank. तो यहीं पे मैं अपना वीडियो वाइंड अप करता हूँ। और डिविडेंड पेइंग स्टॉक अगर चाह तो मैं ये दिखा भी सकता हूँ कि अभी शेयर होल्डिंग पैटर्न क्या है। चालीस परसेंट प्रमोटर्स के पास है, कोई भी शेयर गिरवी नहीं है, mutual funds दस हैं, एक सौ सड़सठ इसमें एफ I eyes हैं और इंडिविजुअल्स भी, आप खुदरा ग्राहक भी ट्वेंटी परसेंट के आसपास हैं।
एफ I S ने अपनी होल्डिंग यहाँ पे देखिए इंक्रीज़ की हुई है, mutual funds ने भी स्कीम वो इंक्रीज़ की हुई है, इंश्योरेंस कंपनियाँ थोड़ी सी यहाँ पे अपनी होल्डिंग घटाई है, इस ये है। और अगर हम डिविडेंड देखते हैं तो इन्होंने 70 पैसे पर शेयर के हिसाब से पिछले साल दिया था जुलाई 2018 में, संभावित है कि इस समय भी ये देने वाले हैं। Thank you for watching this video.